नमस्कार, आप देख रहे हैं Greater Jammu Virtual और मैं हूं आपके साथ नीतू सिंह। अक्सर देखा जाता है कि जब भी कश्मीरीज़ पर कोई भी बात आती है तो panun kashmir हमेशा से अग्रसर रहता है, उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनकी मुश्किलात में उनके साथ आगे चलता है। आज भी इस्लामी जमात के ऊपर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह से सरकार द्वारा इस्लामी जमात को लेकर कई सारी चीज़ों को बैन किया गया है, वहीं अब इनका कहना है कि जो जमात एजेंसीज़ हैं वो अब फिर से बढ़ रही हैं। सर, आज आपने पत्रकार वार्ता की जिसमें आपने कहा है इस्लामी जमात जो है अब फिर से जो है पनप रही है कश्मीर में।
कि हमारा जो ग्राउंड पे जो इंटरेक्शन है लोगों के साथ, मुसलमानों के साथ भी, हिंदुओं के साथ भी, और उनके माध्यम से बहुत समय से हमारे पास, कम से कम पिछले एक दो महीने से हमारे पास ये बातें आ रही हैं कि भाई ग्राउंड पे जमात की एक्टिविटी फिर से शुरू हो गई है छुप छुपा के। और उनमें से सबसे बड़ी बात जो हमारे सामने आई है कि हमने कहा कि जमात का फ़ंड कलेक्शन प्रोसेस शुरू हो गया। और ये भी हमको सुनने को मिला है कि भाई जमात के माध्यम से लोगों को ये कहा जाता है कि उनका एक अंडरस्टैंडिंग फिर से सरकार से बन रहा है। अच्छा, ये झूठ हो सकता है, ये जमात की अपनी चाल हो सकती है, लेकिन चूँकि हमारा पुराने समय से एक एक्सपीरियंस है कि जमात कंसिस्टेंटली एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक रिश्ता बनाए रखी थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ये फांसी के बाद कश्मीर में एंटी जमात एक दौर चला। उस वक्त रूलिंग कांग्रेस पार्टी दिल्ली में उन्होंने जमात को बचाने का प्रयत्न किया और वो बचाने के प्रयत्न के साथ ही एक सिचुएशन क्रिएट होगी जहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जमात के साथ रिश्ते बनाने की बात की। बाद में आपको मालूम है जमात और पीडीपी के रिश्ते की बात भी सामने है कि उनका एक अलायंस रहा। नाइन्टीज़ में हमने देखा कि भाई यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन में इंस्ट्रक्शंस थी कि भाई जमात जो समर्थित या जमात के साथ जो सिंपैथेटिक ब्यूरोक्रेट्स हैं एडमिनिस्ट्रेशन में लोग हैं उनको आप प्रोत्साहित कीजिए। तो जमात के साथ एक टैक्टिकल अलायंस भारत सरकार ने पहले भी करने का प्रयत्न किया है और बार बार वो हर एक साइकिल अल्टीमेटली एंड हो गया जहाँ पे अलगाववाद भी ऊपर के उभर के आ गया और आतंकवाद भी ऊपर के आ गया। अब चूंकि हमारी ये इन्फॉर्मेशन है, सरकार इसको नकार भी सकती है, हमको उसमें कोई आपत्ति नहीं होगी, लेकिन हम सरकार को चेता रहे हैं कि नेशनल जमात इस्लामी का वही रोल जम्मू कश्मीर में है जो मुस्लिम ब्रदरहुड का रोल है या जो रोल लश्कर तैयबा का, का है पाकिस्तान में, हाफिज़ सईद का रोल पाकिस्तान में। इस तरीके से इसको देख लें। जमात आंतरिक विघटन की एक प्राइम एजेंसी रही है और अंदर रह के इन्होंने सिस्टम को खोखला करने का प्रयत्न किया है। इसलिए सरकार में अगर कोई भी वर्ग सिक्योरिटी अपरेटस में या पॉलिटिकल अपरेटस में ऐसा सोचता है, वो इस इस सोच को छोड़ दे, उससे घात होगा, आत्मघात होगा, ये एक बात है। दूसरी बात हम ये आज कहना चाहते थे कि भाई सरकार ने खुद, बीजेपी सरकारों ने भी इससे पहले, एलजी गवर्नमेंट से पहले ये कहा है कि हज़ारों की संख्या में जमात के, जमात जमात के सिंपथाइजर्स एडमिनिस्ट्रेशन में एक वाइट पेपर तो निकालें कि जमा, जमात की पेनिट्रेशन कैसी है, टॉप ब्यूरोक्रेसी में, एकेडमिक्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट में, और लोगों को चेताए कि भाई ये किस तरीके का एक सिस्टम चला रहे थे, इसके बारे में हम, हमको लोगों को कॉन्फिडेंस में ले ले। दूसरी बात, हाल ही में कुछ स्वागती बातें हुई हैं जिसको वेलकम करना चाहिए कि सरकार ने कुछ समय से अलगाववाद समर, समर्थित लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के कुछ उदाहरण स्थापित किए हैं, लेकिन वो अभी भी लोअर लेवल के उदाहरण हैं। हमारा सरकार को निवेदन है कि आप टॉप बॉटम अप्रोच अडॉप्ट कीजिए। जो सबसे इम्पोर्टेंट लोग हैं ब्यूरोक्रेसी में, एडमिनिस्ट्रेशन में, एकेडमिक्स में, आप उनको टारगेट करके उनको एग्जाम्पल बनाइए। अगर उनको आपने एग्जाम्पल बनाया तो ग्राउंड पे एक मैसेज जाएगी और एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप सबवर्शन के आतंक के बगैर काम करना शुरू करेगा।
तो जिस तरह से दोबारा से कश्मीर में जो है टारगेटेड किलिंग्स हो रही हैं, क्या लगता है कि इसमें भी इस जमात इस्लाम जो है शामिल है?
जमात इस्लामी अपने आप अपना रोल पहले से ही प्राइमरीली इंडोक्ट्रिनेशन का रखता है, इस्लामिक इंडोक्ट्रिनेशन का रखता है, और इस्लामिक इंडोक्ट्रिनेशन ही जो इस्लामी आतंकवाद की एक धुरी है, या तो अगर ये डायरेक्टली भी नहीं करे तब भी ये रोल प्ले कर रहे हैं। लेकिन आपको मालूम है हिज़बुल मुजाहिदीन के माध्यम से अली शाह गिलानी जमात के बिहाफ पे ही काम चला रहे थे। जमात इस्लामी के लीडर्स आप बोलते हैं नहीं हमने अली शाह गिलानी को निकाला था, लेकिन सारा कार्डर स्ट्रक्चर जो हिज़बुल मुजाहिदीन का वो जमात इस्लामी से सप्लाई होता था। तो जमात इस्लामी दोनों साइड से रह के एक विघटन की प्रक्रिया को निर्माण करती है। जो कश्मीर घाटी में हत्याएं हुई हैं, हर एक हत्या के बाद, हिंदुओं की हत्या के बाद जिन लोगों ने की है उन्होंने उद्घोषणा की है हमने क्यों मारा है। हमारी प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं, हमारी प्रॉब्लम कि सरकार इसको मानने के लिए तैयार नहीं। सरकार वहाँ पे कश्मीर में बैठे हिंदुओं के प्रति क्या खतरा है इस बात को लेके सेंसिटिव नहीं है, संवेदन शून्य है।
लेकिन सरकार की अगर जिस, जैसे कि आपने अभी कहा कि सरकार अभी संवेदनशील नहीं है उन लोगों के लिए जो कश्मीर में अभी बैठे हुए हैं हिंदू लोग, लेकिन अक्सर जब भी देखा जाता है कुछ भी इस तरह से बात आगे आती है तो सरकार हमेशा ये कहती है कि हिंदू वहाँ पर सिक्योर है।
अब देखिए ना, वो उसके, वो तो आपके सामने भाजपा के टाइम पे दो बार रिलीजियस क्लींजिंग हुई है, कंप्लीट रिलीजियस क्लींजिंग। कुछ हज़ार हिंदू वहाँ पे रह रहे हैं, कुछ हज़ार हिंदुओं को टारगेट करके समूलता से वहाँ से निकल के आए, ये दो बार हुआ है। इससे बड़ा सबूत क्या चाहिए? अगर किसी और कंट्री में होता इस वक्त तो जीनोसाइड ट्राइब्यूनल्स बन गए होते किन लोगों ने किया।
सरकार बेसिकली वही, ये दुर्भाग्य की बात है कि हमने सरकार के आर्टिकल 370 को हटाने का और रिऑर्गेनाइज करने की प्रक्रिया का स्वागत किया और कहा कि ये बड़े रेवोल्यूशनरी एपिकल अटैक, ये बड़े मतलब अभूतपूर्व कदम है, लेकिन उसके बाद वही पॉलिसी चल रही है जो पूरी पुरानी सरकारें चल रही हैं। पूरा कश्मीर को फोकस करके हर एक चीज़ वहाँ पे करना है, कम से कम चार गुना ज़्यादा, पाँच गुना ज़्यादा जम्मू से। ये एक प्रक्रिया है और उनको लगता है कि इससे काम चलेगा। इससे क्या होता है कि वहाँ पे जिन लोगों ने अलगाववाद को चलाया है वो सरकार के साथ भी थे, वो बिजनेस भी कर रहे थे, वो अंदर से फ़ायदा भी ले रहे थे और वो दूसरे साइड से उनके साथ भी थे। वही तत्व स्ट्रेंथन हो गए हो रहे हैं, वही स्ट्रक्चर स्ट्रेंथन हो रहे हैं जिसको ये नई डेवलपमेंट की प्रोसेस बोल रहे हैं, और आगे आने वाले समय में इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा।
अजय जी, आपसे जानना चाहूँगी कि जिस तरह से आपने कहा कि 370 हटने के बाद जो है काफ़ी वहाँ पर अब इस तरह के बदलाव देखने को नज़र आ रहे हैं, क्या आपको लगता है कि आर्टिकल 370 हटने के बाद अलगाववाद फिर से एक बार पनपा है और क्या सरकार को इसके ऊपर संज्ञान लेना बहुत ज़रूरी है?
देखिए, आर्टिकल 370 का हटना भारत की धरती पे ही एक पाकिस्तान का जो संवैधानिक स्वरूप है उसको ख़त्म करना। जम्मू कश्मीर आर्टिकल 370 के तहत भारत की धरती पे ही एक पाकिस्तान था। अब ये काम किया, सरकार ये नहीं कहती है कि इसके लिए हमने उन, वो कहती है डेवलपमेंट के लिए। आर्टिकल 370 का डेवलपमेंट के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। आर्टिकल 370 एक आइडियोलॉजिकल सबवर्शन था नेशन बिल्डिंग का। अब इसको उन्होंने किया, कोई भी कारण हो सकते हैं सरकार के, वो इस बात को क्यों नहीं कह रही, लेकिन उसके बाद जो आंतरिक ढांचा है एक मुस्लिम रियासत का, मुस्लिम स्टेट का, उसको उनने ध्वस्त नहीं किया, स्ट्रेंथन किया। अभी भी कश्मीर एक specific patronised separate Muslim sphere of influence है और भारत सरकार अभी भी इसको पेट्रोनाइज करके चला रही है। उससे क्या हो रहा है, जिन लोगों ने आतंकवाद चलाया, अलगाववाद चलाया और जो समझते थे कि मोदी जी के बाद हम कमज़ोर हो जाएंगे, वो तो मॉनिटरली अब उभर के आ रहे हैं और कब नया आघात करेंगे वो उनके सामने है। और आतंकवाद ख़त्म नहीं हुआ है, आतंकवाद चल रहा है।
तो ये थे हमारे साथ अजय चुरुंगू जी, जिनका साफ तौर पे ये कहना है कि कश्मीर घाटी में आतंकवाद जो है वो ख़त्म नहीं हो रहा, तो कुछ ही समय बाद ये आतंकवाद जो है उभर कर सामने आएगा, क्योंकि जिस तरह से इस्लामी जमात जो है इस समय काफ़ी ज़ोर पकड़े हुए है, कहीं ना कहीं इनका ये मानना है कि आने वाले समय में ये भारत के लिए घातक सिद्ध हो सकती है। इसी तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए Greater Jammu Virtual के साथ। कैमरामैन अजय जाडू के साथ मैं नीतू सिंह, Greater Jammu Virtual के लिए धन्यवाद।